जब आप लोगों को अपनी बातों से इम्प्रेस करना चाहते हैं तो आप जितना कहते हैं उतना ही ज़्यादा आप दिखाई देते हैं और इसी तरह से आप दूसरों के कंट्रोल में भी कम होते हैं। भले ही आप कोई नॉर्मल सी बात कह रहे हों, लेकिन अगर आप इसे अनक्लियर, ओपन एंडेड और सीक्रेट सा बना देंगे तो यह बहुत ओरिजिनल लगेगा। पावरफुल लोग कम बोलकर इम्प्रेस करते हैं और डराते हैं। ये वर्ड्स हैं राइटर रॉबर्ट ग्रीन के। इसी तरह से manipulation है जो लोगों को इम्प्रेस करता है या कंफ्यूज करके अपनी बातों में उलझा लेता है। क्या कभी आपको किसी ने मैनिपुलेट किया है? क्या किसी ने आपको अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया है? ज़रूर किया होगा। अगर कभी आपका एक्सपीरियंस ऐसा रहा है तो हमें अपनी कहानी ज़रूर शेयर करें। ये है Storious और आज मैं आपको सुनाऊंगा एक बुक जो बेस्ड है manipulation टेक्निक पर। वैसे तो manipulation पर बहुत सारी बुक्स लिखी गई हैं, लेकिन जिस बुक की summary मैं आपको आज सुनाने वाला हूँ वो बुक काफ़ी पुरानी है। इस बुक को लिखा है R. B. Sparkman ने। The art of manipulation book को फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था फर्स्ट जनवरी 1978 में। इस बुक में 14 chapters हैं, तो बारी बारी से हम आपको हर चैप्टर की summary सुनाएंगे। अगर आपको कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो बिना हेजिटेशन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। चैप्टर वन से स्टार्ट करते हैं। 5% of the people manipulate the other 95%। ये 5% बाकी 95% से क्या एक्स्ट्रा जानते हैं जिससे ये मैनिपुलेट कर पाते हैं, उसके बारे में हम जानेंगे इस चैप्टर की summary में। क्या आपने ये सोचा है कि क्यों कुछ लोगों को हमेशा वही मिलता है जो वे दूसरे लोगों से चाहते हैं, जबकि आप ऐसा कभी-कभार ही कर पाते हैं? मेरे पास डेफिनेटली इसका आंसर है। इस क्वेश्चन ने मुझे सालों साल परेशान किया था। कुछ मेल्स फीमेल्स को ऑलमोस्ट किसी भी चीज़ में अट्रैक्ट और मैनिपुलेट कैसे कर सकते हैं, जबकि दूसरों को ऐसा करने में सक्सेस क्यों नहीं मिलती? ऐसा क्यों होता है कि कुछ फीमेल्स मेल्स से कुछ भी काम करवा लेती हैं और कुछ कन्विंस नहीं कर पाती? श्योरली यह इस फैक्ट पर डिपेंड करता है कि ये लोग लोगों को मैनिपुलेट करने और हैंडलिंग की आर्ट में एक्सपर्ट हैं। पर ऐसा ये कैसे करते हैं, इनकी ट्रिक्स क्या हैं? एक आंसर की तरह ये बुक उन ट्रिक्स के बारे में बताती है जिनका यूज़ ये मैनिपुलेट करने वाले बिजनेस सिचुएशंस के साथ-साथ अपनी पर्सनल लाइफ में भी जो चाहते हैं उसे पाने के लिए करते हैं। और ये आजमाया हुआ है और ट्रू स्ट्रीट विजडम है, ना कि उस तरह की चीज़ जो आप आमतौर पर बुक्स में पढ़ते हैं। एज ए रिजल्ट आप लोगों से जो चाहते हैं उसे पाने के लिए इन ट्रिक्स को अपनाना नेचुरल लगेगा। इन ट्रिक्स का मोरल, इंस्पिरेशनल या साइकोलॉजिकली सही होना ज़रूरी नहीं है।
चलिए बात करते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक की, लर्निंग द आर्ट. Manipulate करने वाले और जालसाज तेजी से बढ़ रहे शहरों में आते हैं जहां पैसा आसानी से और बहुत क्वांटिटी में आता है। ह्यूस्टन 1970 के डेकेड की स्टार्टिंग में इतना तेजी से बढ़ने वाला शहर था कि वहां पर लोगों की कमाई डॉलर में बहुत ज़्यादा हो रही थी। ह्यूस्टन जाने से राइटर को वहां के con-artists से कांटेक्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई क्योंकि उनका बड़ा नंबर वहां पर रहता था। वहां पहुंचने के कुछ टाइम के बाद ही राइटर ने एक हार्डी नाम के आदमी के साथ एक अपार्टमेंट लिया जो एक हैबिचुअल ड्रिंकर था। हार्डी शराब के नशे में उतना खतरनाक नहीं था, लेकिन जब वो होश में होता था तो वो सबसे चालाक इंसान बन जाता था। हार्डी एक कैफे वेट्रेस को बहुत टाइम से चेज कर रहा था। सिल्वर टंग डेविल का चलता फिरता अवतार। हार्डी किसी से भी लगभग कोई भी बात कर सकता था। इसमें फीमेल्स भी शामिल थीं और उसने स्टॉक से लेकर लैंड तक और एनसाइक्लोपीडिया तक सब कुछ सक्सेसफुली घर घर तक पहुंचाया था। लेकिन इस फैक्ट के बावजूद कि उसने हमेशा शानदार पैसा कमाया, राइटर को डाउट है कि हार्डी ने कभी थ्री वीक्स से ज़्यादा टाइम तक एक काम को किया होगा, इससे पहले कि उसकी शराब पीने की आदत की वजह से उसे नौकरी से निकाल दिया गया हो। शराब पीने की आदत की वजह से किसी एक काम पर वो बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं टिक पाता था। जब राइटर manipulation की स्टडी कर रहे थे तब हार्डी से उन्हें बहुत समझने को मिला। जल्दी ही राइटर ने अपने रहने की जगह में एक और con-artist को रख लिया जिसने राइटर से बहुत सारा पैसा लूटा। वो डलास से आया था जो कि 1970 के डेकेड के रिसेशन में देश के बाकी हिस्सों की तरह रिसेशन में शामिल हो गया था। अपार्टमेंट के बगल में कैलिफोर्निया का एक शाइस्टर मतलब एक शर्मीला आदमी रहता था जो करोड़पति का बेटा होने का क्लेम करता था और जिसने अपनी लाइफ में कभी भी कोई ऑनेस्टी का काम नहीं किया था। उसने अपनी सारी प्रॉपर्टी या तो चुरा के बनाई थी या किसी को ठग के ली थी। उस आदमी के पास इतने सारे सरनेम और फेक आईडी कार्ड थे कि राइटर को उसका असली नाम कभी पता नहीं चला। राइटर ने डलास से आए con-artist के दो दोस्तों को विजिटिंग लेक्चर के लिए लिस्ट आउट किया। रिसेशन की वजह से एक ने ह्यूस्टन के लिए अपने न्यूयॉर्क के घर को छोड़ दिया था और दूसरा एल पासो टेक्सास का एक हॉट चेक आर्टिस्ट था। हॉट चेक एक तरह का खराब चेक होता है जिसे बैंक एक्सेप्ट नहीं करता क्योंकि खाते में इनफ मनी ना हो या बिल्कुल ही पैसा ना हो तो दिया गया चेक हॉट चेक कहलाता है। इसे बेकार cheque, rubber cheque, bounce cheque, cold cheque, फर्जी चेक या ड्राई चेक भी कह सकते हैं। इन लोगों ने राइटर को लोगों को हैंडल करने की आर्ट समझने में हेल्प की। इनमें से कोई भी डेंजरस क्रिमिनल की कैटेगरी में नहीं आता था।
हालांकि हार्डी को छोड़कर किसी में भी ऑनेस्टी नहीं दिखी थी, लेकिन उन्होंने सीधे तौर पर चोरी करके अपना पैसा नहीं कमाया। इसके बजाय वे आमतौर पर ज्वेल कटर में एक्सपर्ट लोगों का यूज करके अपना पैसा कमाते थे। ज़्यादातर उन्हें कार, स्टॉक, ज़मीन या पॉसिबली पूरी तरह से बेकार चीज़ों को ज़्यादा कीमत पर बेचकर इस दौरान वो अपने हेल्पलेस विक्टिम को ये भरोसा दिलाते हुए कि वो उस पर कोई एहसान कर रहे हैं। इन रियलिटी राइटर कभी भी लोगों के ग्रुप से इतनी जल्दी अट्रैक्ट नहीं हुआ। केवल एक एक्सेप्शन को छोड़कर वो सभी हिलेरियस स्टोरी टेलर थे। लगभग कोई भी नॉर्मल आदमी उनसे आसानी से अट्रैक्ट हो जाता, कम से कम तब तक जब तक कि उनका क्रूअल नेचर अपना अगली हेड नहीं उठाता। लेकिन उस टाइम आमतौर पर बहुत देर चुकी होती थी। एक रूल के रूप में फीमेल्स भी उन्हें इरेस्टिबल पाती थी, मतलब कि वो उनकी तरफ अट्रैक्ट होती थी। इसलिए आप इमेजिन कर सकते हैं कि लगातार उनके आसपास वो रहती होंगी। इन रियलिटी हार्डी कैसिनोवा की तरह काम करता था। manipulation का एक बड़ा हिस्सा ये सीखना है कि अपनी फीलिंग्स पर कैसे कंट्रोल किया जाए और दूसरे लोगों को अपनी मनगढ़ंत फीलिंग्स के लिए रिसेप्टिव बनाया जाए। अगर आप जानना चाहते हैं कि आप इन रियल जितना परेशान हैं उससे ज़्यादा कैसे दिखाई दे, या अपना रास्ता पाने के लिए कई दूसरे इमोशनल ट्रिक्स का यूज़ कैसे करें, तो आप एक्टिंग क्लासेस ले सकते हैं। एक्टिंग क्लास लेना आपकी manipulation पावर्स को बेटर बनाने का एक परफेक्ट तरीका है। दूसरे लोगों को यह ना बताएं कि आप एक्टिंग क्लास ले रहे हैं। अगर आप ऐसा केवल ये सीखने के लिए कर रहे हैं कि लोगों को कैसे मैनिपुलेट किया जाए, नहीं तो आप पर भरोसा करने के बजाय आपकी हर बात पर शक करेंगे। जबकि एक्टिंग क्लासेस आपको अपनी फीलिंग्स पर कंट्रोल करने और दूसरों को ये समझाने में हेल्प कर सकती है कि आप जो चाहते हैं वो ही आपको करने दें। डिबेट्स या पब्लिक स्पीकिंग क्लासेस लेने से आपको ये सीखने में हेल्प मिलेगी कि लोगों को कैसे मनाना है। आप न केवल अपने थॉट्स को ज़्यादा क्रिएटिव तरीके से मैनेज करना और प्रेजेंट करना सीखेंगे, बल्कि आप अपनी ज़रूरत को बहुत सॉलिड बनाने की ट्रिक भी सीखेंगे। आप इसे पेसिंग नाम की प्रोसेस से कर सकते हैं, जहां आप उनकी बॉडी लैंग्वेज, अपने वॉइस पैटर्न एक्सेट्रा को शो कर सकते हैं। काम और परसुएसिव तरीका आपके बॉस या कलीग्स को कुछ करने के लिए, मनाने के लिए बहुत अच्छा है। प्रोफेशनल सेटिंग में इमोशनल होना काम नहीं कर सकता। कैरिस्मेटिक लोगों में जो चाहते हैं उसे पाने की नेचुरल टेंडेंसी होती है। अगर आप लोगों को मैनिपुलेट करना चाहते हैं तो आपको अपना कैरिस्मा दिखाने की ज़रूरत है। आपके अंदर किसी से बात करने की पावर होनी चाहिए। कैरिस्मेटिक बनने के कुछ दूसरे तरीके कुछ इस तरह से हैं।
लोगों को स्पेशल महसूस कराएं। जब आप उनसे बात करें तो आई कांटेक्ट बनाएं और उनसे उनकी फीलिंग्स और इंटरेस्ट के बारे में पूछें। उन्हें दिखाएं कि आप इन रियल उन्हें जानने की केयर करते हैं, भले ही आप ऐसा ना करते हों। सेल्फ कॉन्फिडेंस शो करें। कैरिस्मेटिक लोग जो हैं और जो करते हैं उससे प्यार करते हैं, और अगर आपको खुद पर भरोसा है तो लोग आपको सीरियसली लेंगे। जब आप कुछ कहते हैं, चाहे वो सच हो या कोई इमेजिनेशन, उसे सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ कहें। अपने टॉपिक पर बोलते टाइम कंफर्टेबल रहने की कोशिश करें। अगर आपका कोई फ्रेंड, फैमिली मेंबर या यहाँ तक कि कोई दुश्मन भी है जो मास्टर मैनिपुलेटर है, तो आपको ऐसे लोगों की स्टडी करनी चाहिए। देखें कि वे जो चाहते हैं उसे हमेशा कैसे पा लेते हैं। इससे आपको लोगों की मैनिपुलेट करने की नई इन्फॉर्मेशन मिलेगी, भले ही आप इस प्रोसेस में धोखा खा जाएं। अगर आप सच में यह सीखने के लिए कमिटेड हैं कि लोगों को कैसे मैनिपुलेट किया जाए, तो आप अपने आप को उन लोगों में से किसी एक में मैनिपुलेट करने की स्किल पा सकते हैं जिनकी आप स्टडी कर रहे हैं। हर आदमी का इमोशनल और साइकोलॉजिकल स्ट्रक्चर अलग-अलग होता है और इसीलिए अलग-अलग रीजन से उसका एक्सप्लोइटेशन किया जाता है। इससे पहले कि आप अपनी न्यू manipulation प्लानिंग की क्रिएशन शुरू करें, उस आदमी की स्टडी करने के लिए टाइम निकालें जिसे आप मैनिपुलेट करना चाहते हैं। इस book summary में हम राइटर्स के विचारों को शेयर कर रहे हैं। इसमें हम किसी भी विचार को जस्टिफाई नहीं करते हैं। हमें उम्मीद है कि इस बुक की समरी को सुनकर आप जो चाहते हैं उसे पाने के लिए ह्यूमन नेचर की पावर्स का यूज़ करना सीखेंगे। अब बात करते हैं चैप्टर टू की। Tactic one, character types to watch out for, tips that tell you you are about to be taken. जिस टाइम राइटर पांच चीटर्स के बीच में रहता था, उन्होंने राइटर से झूठ बोला और उसका इतना पैसा हड़प लिया कि उसे जिंदा रहने के लिए चालाकी अपनाने के लिए मजबूर होना पड़ा। ऐसी कंडीशन में चालाक लोग भोले भाले लोगों को धोखा देते हैं और तभी इनोसेंट लोगों को ना चाहते हुए भी अलर्टनेस को डेवलप करना पड़ता है। फॉर्चुनेटली हार्डी ने राइटर को इस तरह की नॉलेज दी थी जिससे उसे दूसरे मैनिपुलेटर्स से डील करने में आसानी हुई। बाकी लोगों को इस बारे में नहीं पता था कि राइटर ने इस तरह की ट्रेनिंग हार्डी से ली है। अगर आप किसी सिचुएशन में इन सीक्रेट इन्फॉर्मेशंस का पता लगा लेते हैं कि कोई आपको चीट करने वाला है तो आपको शांत हो जाना चाहिए और ऐसे आदमी को कोई भी पैसा देने के बारे में बहुत दृढ़ हो जाना चाहिए। आपको अगर ऐसे सिग्नल दिखते हैं कि कोई आपको चीट करने वाला है, तब आपको इस तरह की चीज़ें फॉलो करनी चाहिए। असल में आपको शायद उस आदमी को बाहर का रास्ता दिखा देना चाहिए और उसके साथ अपना रिलेशन पूरी तरह खत्म कर देना चाहिए। उन लोगों से अलर्ट रहें जो बहुत ज़्यादा अपोज करते हैं। जो लोग किसी बात को बार-बार रिपीट करते हैं और आपको कन्विंस करना चाहते हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं उसमें झूठ हो सकता है। एक रात राइटर ने अपने रूम में एंटर किया तो उसके रूममेट ने उसे बताया कि हार्डी ने उसे जेल में मिलने के लिए बुलाया है।
हार्डी को पब्लिकली ड्रिंक करने के लिए गिरफ्तार कर लिया गया था। वैसे तो हार्डी राइटर को अपना दुनिया का इकलौता दोस्त मानता था, इसीलिए राइटर को जाकर उसकी जमानत देनी थी। हार्डी ने लेटर में बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की थी। उसने कहा कि वो एक ऐसी जेल के अंदर है जहाँ पर बहुत बदबू आ रही है, वहाँ पर गंदे लोगों का एक ग्रुप है। राइटर को पता था कि हार्डी को एक हेल जैसी लाइफ निकालनी पड़ रही होगी, लेकिन उसे डाउट था कि अगर वो गंदी जेल में रहेगा तो शायद इन फ्यूचर वो नशे की इस लत से छुटकारा पा सकता है। लेकिन हार्डी बार बार रिक्वेस्ट कर रहा था कि राइटर आकर उसकी जमानत करा दे और जैसे ही हार्डी को पैसे मिलेंगे वो जमानत के पैसे राइटर को लौटा देगा। हार्डी बार बार बोल रहा था कि इस हेल्प के लिए वो हमेशा इसका एहसानमंद रहेगा। लेकिन जब राइटर ने शहर छोड़ा तब भी 200 डॉलर हार्डी पर बकाया थे। जब भी कोई आदमी किसी बात पर बहुत जोर देता है, किसी काम को करने के लिए आपको फोर्स करता है, तो एक एजुकेटेड माइंड को संभल जाना चाहिए। कई बार इसका मतलब होता है कि आपको गुमराह किया जा रहा है। जब कोई झूठा आदमी आपको मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है तो वो बहुत तेजी से झूठ बोलता है और आपको एश्योर करने वाले बहुत दिखावटी तरीके से बात करता है। जैसे कि अगर उसको आपसे पैसे चाहिए तो आपको ऐसे बोलेगा, बस मैं कल लौटा दूंगा, आप मुझे बस आज के लिए दे दीजिए, कल आपको जरूर मिल जाएंगे। लेकिन शायद वो कल कभी नहीं आता। पैसे मांगते टाइम ऐसे आदमी ये भी कहते हैं कि बस कल उनकी कोई बिजनेस डील होने वाली है या उन्हें कहीं से पैसा मिलने वाला है। ऐसे लोग आपको पैसे मांगते टाइम ऐसा दिखाते हैं कि अगर आप कुछ पैसा देंगे तो आपका भी कोई फायदा होगा। जिस तरह के डायनेमिक्स आपकी बिजनेस डील में काम करते हैं, वैसे ही डायनेमिक्स आपकी पर्सनल लाइफ में भी, पर्सनल रिलेशनशिप में भी काम करते हैं। जिस भी किसी पर आप भरोसा कर सकते हैं उसे आपको ये याद दिलाने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप उस पर भरोसा कर सकते हैं तो रिलेशन में उसका बिहेवियर खुद ही आपको ये बता देगा। अगर कोई आपको ये भरोसेमंद की बात याद दिला के कि आप उसके भरोसेमंद हैं और आपसे अपनी कोई ज़रूरत को पूरा करवाना चाहता है, तो उसका मतलब है कि वो आपका इस्तेमाल कर रहा है। हार्डी ने जब 200 डॉलर लिए थे राइटर से, तब उसने कहा था आपको इसका कभी अफसोस नहीं होगा, जैसे ही मुझे पैसे मिलेंगे मैं आपको तुरंत दे दूंगा। मैंने हमेशा आपको आपके पिछले दिए हुए पैसों का भी भुगतान किया है। वैसे ये सच भी था, राइटर को हार्डी ने इस 200 डॉलर के मनी के अलावा कभी चीट नहीं किया था। इन 200 डॉलर को छोड़कर उसने उससे पहले उसके हर दिए हुए पैसे को लौटा दिया था। राइटर ने फिर दूसरे इंसिडेंट भी बताए जहां पर उसे काफ़ी चूना लगा। डलास के एक आदमी के बारे में बताया जिसने उससे 800 डॉलर लिए थे। उसने कहा था, रिक बस मुझे ये बताओ, क्या मैंने कभी तुम्हें एक भी पैसा चुकाने में गलती की है? जबकि इन रियलिटी राइटर को वो पैसे कभी वापस मिले ही नहीं। ऐसे ही न्यूयॉर्क से जो कॉन मैन आया था, राइटर की गैर मौजूदगी में उसने उसके फ़ोन से 40 डॉलर की लंबी कॉल की और बोला कि जब राइटर आएगा तो वो उसको पैसे दे देगा, लेकिन उसने कोई पैसा राइटर को वापस नहीं किया। manipulation करने वाले लोग आपको अपना दोस्त बताने की कोशिश करते हैं, ये जताते हैं कि वही आपके सबसे अच्छे दोस्त हैं।
पर कुछ धोखेबाजी या manipulation कुछ इस तरह का होता है कि आप एक वहम में जीते रहते हैं, जैसे हार्डी ने किया। हार्डी ने स्टार्टिंग से ही राइटर के हर पैसे का भुगतान किया, लेकिन उसने जब ये देखा कि अब राइटर को उस पर विश्वास हो चुका है, तब उसने 200 डॉलर का घपला किया। हैबिचुअल झूठे लोग अपने गोल को पाने के लिए हर बार एक अलग कहानी सुनाते हैं। हार्डी ने राइटर को बहुत सारे ऐसे सिग्नल्स भी बताए थे जिनसे राइटर पहचान सकता था कि कौन उसको मैनिपुलेट कर रहा है। हार्डी ने कहा था, अगर कोई आदमी किसी और से झूठ बोलता है तो वो आपसे भी झूठ बोलेगा। लोग ओरिजिनली अपने फ्रेंड्स के साथ उसी तरह का बिहेव करते हैं जैसा वो बाकी लोगों के साथ करते हैं। उस इंसान पर कभी भरोसा ना करें जो किसी और से झूठ बोलता है लेकिन कहता है कि वो आपसे झूठ नहीं बोलेगा क्योंकि वो आपका दोस्त है। धोखेबाज लोग ऐसे ही झूठ बोलते हैं जैसे वो नेचुरली सांस लेते हैं। इसलिए आपको ऐसे लोगों से निपटने के लिए अलर्ट रहना चाहिए जो बस हर कंडीशन में सच्चाई का दिखावा करते हैं। ऐसे लोग रूथलेस यूजर्स होते हैं, वो आपको एक चीज की तरह इस्तेमाल करते हैं। हार्डी ने बहुत सारी ट्रिक्स बताई थी कि इस तरह के लोग कौन होते हैं। उसने बताया कि ऐसे लोगों से अलर्ट रहें जिनके पास में कभी बहुत पैसा हुआ करता था लेकिन उन्होंने इसे खो दिया। लगभग हर जालसाज से जिससे राइटर मिला उसने बहुत सारी प्रॉपर्टी कमाई थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उससे वो सब कुछ छीन ली गई। कम से कम उससे तो यह कहते हुए सुना गया। दरअसल ये एक बहाना होता है जिससे कि सामने वाला उस पर बिलीव करने लगे। डलास का वो आदमी जिसने राइटर से 800 डॉलर की धोखाधड़ी की थी, उसने क्लेम किया था कि वो एक टाइम पे बहुत करोड़पति था। और कैलिफोर्निया के उस कॉनमैन ने जो राइटर के बगल में रहता था, उसने क्लेम किया था कि उसके फादर की बहुत सारी प्रॉपर्टी थी, वो भी करोड़पति था। लेकिन इस तरह का बैकग्राउंड होने के बाद भी, इस तरह के क्लेम करने के बाद भी उन लोगों में से कोई भी महीने का किराया देने के लायक भी नहीं थे। अगर कोई सही से जांच करता तो उन लोगों की वो कहानियां कोरी कल्पना साबित होती। ऐसे लोग सड़क पर चलते फिरते पढ़े लिखे लिसनर्स को अपना एम की पूर्ति करने के लिए यूज़ करते हैं। ऐसे पढ़े लिखे लोग उनके लिए डेड गिफ्ट्स हैं। ये मैनिपुलेटर या कॉन मैन जिस तरह की कहानियां सुनाते हैं कि पहले वो बहुत अमीर हुआ करते थे लेकिन किसी वजह से उन्होंने अपना पैसा खो दिया, इस तरह के इंसिडेंट किसी ईमानदार आदमी के साथ भी हो सकते हैं। ये वाकई में किसी के साथ हो सकता है कि एक बार के लिए वो बहुत पैसे वाले आदमी हो लेकिन किसी वजह से उन्होंने अपनी संपत्ति या प्रॉपर्टी को गंवा दिया हो। पर आपको पहचानना पड़ेगा कि किस कहानी में ज़्यादा सच्चाई दिख रही है। यहाँ तक कि अगर कोई आदमी जिसे आप जानते हैं वो ऑनेस्ट भी है और आपको वो अमीर बनने के तरीके बता रहा है, तो भी फाइनेंशियल एडवाइस लेना आपकी बेवकूफ़ी होगी।
जब कोई आदमी अब अमीर है और आपको बताता है कि आप अपना पैसा कैसे इन्वेस्ट करते हैं तो शायद आप उसकी सलाह लेना चाहेंगे। एग्जाम्पल के लिए डैलास वाले उस आदमी ने ये दावा किया था कि रिसेशन की वजह से उसका बिजनेस खत्म होने से पहले वो करोड़पति था और एक टाइम उस आदमी ने राइटर को 300 डॉलर में एक पुरानी कार खरीदने के लिए मनाने की कोशिश की थी। उसने कहा था कि आप इस कार को ले लीजिए और मैं इसको 700 डॉलर में दोबारा बेच सकता हूँ। पर जब राइटर ने उस डील को एक्सेप्ट नहीं किया तो किसी तरह से 300 डॉलर में उस कार को उसे ही खरीदना पड़ा, लेकिन इसके पहियों पर मरम्मत में उसे 400 डॉलर का खर्चा आ गया। इसलिए जब आप किसी को छोटी-छोटी बातों पर जोर देते हुए देखते हैं तो ये क्लियर सिग्नल है कि वो आदमी खतरनाक है, वो कहीं ना कहीं con-artist है। कुछ साल पहले राइटर को एक ऐसे रेस्टोरेंट में मैनेजर बनाया गया जहां पर किसी को पहले निकाल दिया गया था। राइटर को ऐसा लगता था कि नौकरी से निकाला गया मैनेजर भूल गया था कि कस्टमर्स की वजह से ही उसको सैलरी मिलती है। उसका रिजल्ट ये हुआ कि उसने अपने मेन गोल के अलावा किचन को क्लीन रखना, कस्टमर्स को अच्छा फूड परोसना जैसी चीज़ों पर ध्यान दिया और उसने कस्टमर्स के साथ बिहेवियर पर या उनसे कैसे बात की जाती है उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और इसी की वजह से वो फेल हुआ। इसीलिए बेहतर होगा कि आप भी इस तरह के लोगों के साथ बिजनेस रिलेशन ना रखें जिन्हें बातचीत करने के तरीके नहीं आते हों, या यूं कहें कि हेल्दी manipulation ना आते हों जो बिजनेस में हेल्प करता है। तो यहाँ पर book summary में चैप्टर 1 और चैप्टर 2 की book summary कंप्लीट होती है। हम अगले पार्ट में आपको बुक के बाकी chapters की समरी सुनाएंगे, तो इसी तरह से बने रहिए हमारे साथ। और आपको बुक समरीज कैसी लग रही हैं अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। अगर आपने Storious को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलता हूं नेक्स्ट book summary के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।